गुड मॉर्निंग दोस्तों, cooking withshakti में आपका स्वागत है। कटलेट सबको बहुत पसंद होता है। शाम की चाय के साथ गरम-गरम कटलेट मिल जाए तो उसकी बात ही अलग होती है। हम लोग ब्रेड के, सब्जियों के और मिक्स स्प्राउट्स के, ये सभी तरह के कटलेट्स मैं आपको बता चुकी हूँ। आज मैं आपके लिए एक नए कटलेट्स लेकर आई हूँ दोस्तों। ये चावल के बने कटलेट्स हैं। गेहूँ की रोटी, चावल बच्चे नहीं खाना चाहते हैं। बहुत कम तेल में आप चावल के कटलेट बना दीजिए, बच्चों को चावल का पता भी नहीं चलेगा और चावल हेल्दी होते हैं और वो खुशी-खुशी खा लेंगे। सबसे अच्छी बात क्या है दोस्तों, ये बन भी बहुत जल्दी जाते हैं। अगर चावल बच गए तो आप ये उनसे भी बना सकते हैं और ताज़े चावल से भी बना सकते हैं। जैसे आपकी इच्छा हो वैसे बना लीजिए। हेल्दी घर की बनी हाइजीनिक रेसिपी लेकर दोस्तों फिर मैं आई हूँ। कटलेट की नई रेसिपी है। अगर आपको पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जिन लोगों ने कर दिया है उनको बहुत थैंक्स। सिर्फ 10 मिनट में ये बनकर तैयार हो जाएँगे, एकदम हेल्दी है दोस्तों। सबसे अच्छी बात इसकी क्या है कि ये बिल्कुल भी deep fry नहीं है। मैंने ये सिर्फ पैन में बनाए हैं और बहुत आसानी से जो घर में मसाले रहते हैं उससे ये बन जाएँगे। इसके लिए दोस्तों हम बनाने के लिए सबसे पहले मैंने बाउल में आवश्यकता अनुसार एक कटोरी राइस ले लिया। ये मेरे राइस थे, कुक्ड राइस हैं, एकदम सूखे सूखे नहीं हैं, थोड़े से मुलायम हैं, नहीं तो मैं उन्हें बाइंड करने में प्रॉब्लम आती है। ये मेरे बचे हुए चावल थे जिन्हें मैंने ले लिया है और 3 आलू हैं जिन्हें उबले हुए हैं जिन्हें मैंने छील लिया है। आलू और चावल एक मैंने अपनी बाउल ली जिसमें आवश्यकता अनुसार जितना मुझे राइस चाहिए था मैंने ले लिया। मैंने 2 बड़े चम्मच राइस लिया और इसमें जो 2 आलू थे वो मैंने मैश करके अपने डाल दिए। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसको आलू और चावल ले सकते हैं। हरा धनिया है बारीक कटा हुआ जिसे मैंने इसमें डाल दिया। 2 छोटे चम्मच ब्रेड क्रम्स हैं, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर सकते हैं। चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर है और दोस्तों स्वाद अनुसार नमक। थोड़ा सा इसमें दोस्तों मैंने गरम मसाला डाला है क्योंकि मेरे को ये थोड़े चटपटे बनाने थे। गरम मसाला ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं। अब इसका एक ख़ास मसाला दोस्तों, मैंने इसमें एक बड़ा चम्मच चटनी डाली है जो हरे धनिए की चटनी है, जिसमें अदरक और लहसुन दोनों ही ऐड है। ये चटनी हमारे घर में बहुत आसानी से रहती है। वो एक चम्मच चटनी डाल दीजिए। आधा नींबू निचोड़ दिया है। अगर आपकी चटनी खट्टी है, अमचूर की है, नींबू की है, तो आप इसमें नींबू मत डालिए। टेस्ट के हिसाब से दोस्तों आप इसमें नींबू ऐड कर सकते हैं। एक प्याज है जिसे बहुत बारीक मैंने काटा। प्याज का एकदम बारीक कटा होना बहुत ज़रूरी है, वरना ये ठीक से नहीं बनेंगे। बारीक चॉप की हुई प्याज के साथ मैंने हाथों से बाइंड करके एकदम स्मूथ इसको कर लिया और छोटे-छोटे कटलेट्स बना लिए। आप देख सकते हैं कितना अच्छे से मैंने हाथों से मैश किया और उसके कटलेट कितने अच्छे फिनिशिंग के साथ में तैयार हो गए। आप सभी इसी तरह कटलेट बना लीजिए। दोस्तों अगर अभी आप बनाना चाहते हैं तो बना लीजिए, वरना इनको आप इस तरह फ्रिज में रख दीजिए। 1 से 2 दिन इनका कुछ ख़राब नहीं होता है और जब मन करे तब इनको फ्राई करके खा लीजिए। मैंने ये ट्राई किया था, बहुत टेस्टी लग रहे थे।
गैस पर मैंने तेल रखा एक चम्मच अपने पैन में, मीडियम फ्लेम पर अपने जो कटलेट्स थे वो मैंने अलट पलट कर सेक लिए। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया, एकदम क्रिस्पी हो गए हैं। अंदर जो मसाला है हमारा वो उसकी खुशबू आ रही है, प्याज, लहसुन, अदरक की खुशबू आ रही है दोस्तों। अगर आप गार्लिक पसंद नहीं करते हैं तो वो ऑप्शनल है, आप उसे छोड़ भी सकते हैं। चटनी में आप जो मसाले डालते हैं वो चटनी को यूज़ कर लीजिए। अगर आपके पास घर की बनी चटनी नहीं है तो बाज़ार की जो दोस्तों चिली सॉस आती है, आप एक चम्मच वो ऐड कर दीजिए तो भी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। एकदम आसान, कम समय में बनने वाली और दोस्तों आसानी से घर के सामान से बनने वाली रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ। मैं अपनी बात बहुत छोटे छोटे वीडियोस में आपको तक पहुँचाती हूँ। मेरी रेसिपीज़ बहुत आसान होती हैं और हम इन्हें घर में आसानी से बना सकते हैं। इनके लिए कुछ बहुत सारे नए सामान की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। आपको रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। आप मुझे कमेंट्स करके जो प्रोत्साहन देते हैं उससे मुझे बहुत अच्छा लगता है और मुझे भी प्रोत्साहन मिलता है। जैसे दोस्तों मैं आपको बताती हूँ कि आप अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को भी मेरे चैनल के बारे में बताइए, जिससे उनको भी घर का बना हेल्दी और हाइजीनिक खाना कैसे बनाते हैं वो पता चल जाएगा। दोस्तों अच्छा खाना सभी को बनाना आता है, बस सभी लोगों का बनाने का तरीका अलग होता है। फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए।